यस, हेलो गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं। uh, हम लोगों ने लास्ट सेशन के अंदर कुछ बेसिक सी चीज़ें कवर अप की थी फॉरेक्स के बारे में। uh, मैंने बताया था कि that was a very basic aspect advance financial management के स्टूडेंट्स के लिए एंड इन जनरल कोई भी स्टूडेंट्स के लिए अभी के वीडियोस जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। स्पेसिफिकली अभी सिलेबस में ऐसा है कि फॉरेक्स उतना ज़्यादा डेप्थ में है नहीं। फॉरेक्स हालांकि वैसे देखने जाए तो उतना ज़्यादा बहुत लेंदी पोर्शन भी नहीं है, but still there is lot more to learn in the forex. But कहीं ना कहीं फॉरेक्स जो है वो जनरली इकोनॉमिक्स के एंगल से टच होता है, uh, क्योंकि इन्फ्लेशन है, इंटरेस्ट रेट्स है, ये सारी चीज़ें फॉरेन एक्सचेंज रेट्स को इम्पैक्ट करती है। सो मे बी पॉसिबल है फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर आपको उतना ज़्यादा फॉरेक्स इसी रीज़न से नहीं दिया गया है, because we are not learning the economical aspects, okay, कि क्या इंटरेस्ट रेट इन्फ्लेशन के हिसाब से क्या होगा। बट ज़्यादातर यहाँ पे क्या दिया गया है, derivatives वाला पार्ट दिया है। वाई, उसका रीज़न भी मैं आपको बता देता हूँ derivatives को क्यों यहाँ पे दिया गया है। Because derivatives is one of the risk management, risk mitigation strategy that businesses use. धंधे के अंदर रिस्क को कम करने के लिए, रिस्क को नलीफाई करने के लिए, रिस्क को अवॉइड करने के लिए derivatives स्ट्रेटेजीज यूज होती है। एंड ये रिस्क बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है कोई भी बिजनेस के लिए। एंड खास कर कि जब हम बात आती है कि ऐसा रिस्क कि जिससे धंधे को लॉस हो सकता है या तो जिससे धंधे को कोई नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकती है, तब तो वो अपने को कुछ ना कुछ उसका सॉल्यूशन निकालना ही चाहिए। And that's where the solution comes, which is the derivatives. अभी धंधे के अंदर काफ़ी सारे रिस्क है, काफ़ी सारे रिस्क के ऊपर हमारे पास derivatives के ऑप्शंस है। बट यहाँ पे पर्टिकुलरली दिस चैप्टर के अंदर अपने को सिर्फ और सिर्फ फॉरेक्स रिस्क को कैसे मिटिगेट करना एंड उस फॉरेक्स फॉरेक्स रिस्क को कैसे derivatives के थ्रू मिटिगेट करना, वो सीखना है। बट सबसे पहले तो क्वेश्चन ये आता है कि sir forex how it can be the risk, how it can be the risk. Let's say suppose I wanted uh, to pay the 200 pound to ACCA, ठीक है, मुझे तो 200 पाउंड ACCA को देने हैं। मुझे डर ये लग रहा है कि जो एक्सचेंज रेट अभी चल रहा है GBP का एंड INR का, वो कहीं बढ़ ना जाए, क्योंकि एक्सचेंज रेट बढ़ेगा तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। सही है, सो इट इज़ अ रिस्क. अभी रिस्क जिन जिन लोगों ने मेरे पास से SBL वगैरह सब्जेक्ट्स पढ़े हैं उसको पता है कि एग्जैक्टली रिस्क की डेफिनेशन होती क्या है। Risk is nothing but an uncertainty. एक uncertainty, you don't know what happens, I don't know, अच्छी सी चीज़ भी हो सकती है, बुरी भी चीज़ हो सकती है। उस टाइम पे मैंने रिस्क के बारे में समझाया था कि इट्स अपॉन यू कि आपको क्या करना है, आपको रिस्क लेना है या तो फिर रिस्क को अवॉइड करना है। अभी मेरे केस में बात करूँ तो ये जो 200 पाउंड का मेरे को पेमेंट करना है उसके लिए मैं रिस्क ले लूँगा, ठीक है। I will, I will not do anything because I have the risk capacity. मेरे पास रिस्क कैपेसिटी ही है कि आज की तारीख में जो 103 का भाव है वो बढ़ के 110 हो जाए, कोई बात नहीं, I have the capacity to bear that loss, मैं ज़्यादा पेमेंट कर दूंगा। एंड अगर कम हो जाता है तो, तो मेरा फ़ायदा ही है। Okay, so I am taking that risk. But जब मैं बात करता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ 200 पाउंड की, तब अमाउंट छोटी है, तो I do have that risk capacity. But जब आपके पास बहुत बड़ी अमाउंट होती है पे करने के या रिसीव करने के लिए in foreign currency, yes students, एक चीज़ बहुत बेसिकली आप समझ लो कि how any business can have the forex risk. एक फॉरेन करेंसी का रिस्क कैसे अराइज होता है धंधे को, तभी ना तभी होगा when you are having something receivable और something as an payable in the foreign currency. Let's suppose there is an exporter, एक एक्सपोर्टर है, वो कोई माल यहाँ से बेच रहा है, बट उसकी आदत है कि जब वो माल बेचता है तो इनवॉइस हमेशा आईएनआर में कोट करता है। तो ये जो एक्सपोर्टर है ना, उसको कोई फॉरेक्स रिस्क नहीं है बिकॉज उसका इनवॉइस आईएनआर में है। दैट मीन्स उसको 1 लाख या तो 1 करोड़ आईएनआर का इनवॉइस रेज हुआ है एंड वो 1 करोड़ उसको मिलने वाले हैं। सो इस केस में फॉरेक्स रिस्क हमारे पास यहाँ पे एक्सपोर्टर के पास नहीं है, उल्टा फॉरेक्स रिस्क सामने वाली पार्टी के पास है बिकॉज एक्सचेंज रेट के कारण सामने वाली पार्टी को प्लस माइनस अच्छा मतलब ज़्यादा या कम पे करने को हो सकता है। Okay, but why in this case the forex risk is not there? Because मैंने बोला उस तरीके से ये बंदे को ना ही कोई रिसीवेबल और ना ही कोई पेएबल है इन फॉरेन करेंसी। इस बंदे को है रिसीवेबल है बट होम करेंसी में रिसीवेबल है, 1 करोड़ रुपीज रिसीवेबल है which is the home currency. Okay, so ये बहुत ही कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि कब कब कौन से सिचुएशन में कौन से बिजनेस को फॉरेक्स रिस्क अराइज होता है, ठीक है। बहुत ही क्लियर कट यहाँ पे केस है। वही जगह पे अगर मान लो कोई बंदा है कि जो इंपोर्ट कर रहा है, इंपोर्ट कर रहा है, सामने वाले पार्टी ने उसको जापानीज येन में इनवॉइस दिया है, तो अब जाके रिस्क आया, क्योंकि इंडिया में बैठे हुए बंदे को जापानीज येन में ट्रांजेक्शन करना है, गॉड नोज आज की तारीख में, आज की तारीख में जो रेट चल रहा है बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है, उसके कारण उसका पेमेंट ज़्यादा भी करना हो सकता है, कम भी करना हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, गॉड नोज क्या होगा 3 महीने 4 महीने 6 महीने बाद, किसी को पता नहीं है। So that's where the risk arises. But ये जो हम बात कर रहे हैं रिस्क अराइज हो गया, कब अराइज होता है? जब फॉरेन करेंसी में हमको पेमेंट या रिसीवेबल आ रहा है, in that situation risk arise होगा। बट स्टूडेंट्स मैंने एक और चीज़ स्टार्टिंग में बोली कि अगर बहुत ही छोटा सा अमाउंट है ना तो ये रिस्क को मिटिगेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। प्रैक्टिकल लाइफ में हमेशा बहुत बड़ी अमाउंट होती है तो ही ये रिस्क को मिटिगेट करने के लिए कंपनीज वगैरह सोचती है, ठीक है, तभी ये derivatives वगैरह सब यूज़ होते हैं।
सो ये होता है स्टूडेंट्स ट्रांजैक्शन रिस्क। जब आप कोई ट्रांजैक्शन में एंटर करते हो और वो फॉरेन करेंसी में ट्रांजैक्शन है तो ट्रांजैक्शन रिस्क अराइज होता है, फॉरेक्स ट्रांजैक्शन रिस्क अराइज होता है। अपार्ट फ्रॉम दैट काफ़ी बिजनेसेस को इकोनॉमिकल रिस्क भी लगता है। कैसे? जैसे कि आज मान लो इकोनॉमिकल रिस्क कैसे, फॉरेक्स का ही इकोनॉमिकल रिस्क, हाँ मैं समझाता हूँ आपको कैसे। कि एक एप्पल है, एप्पल कंपनी आप सबको पता है यूएसए में बैठी है आज की तारीख में, आ, एक्सचेंज रेट चल रहा है लेट्स से सपोज 65, 65 का एक्सचेंज रेट चल रहा है। उसके कारण हमारे यहाँ पे बैठे बैठे जो लोग हैं उसको सपोज मान लो वन थाउजेंड डॉलर का आईफोन है, 65 का रेट चल रहा है एंड अपने को कितना पेमेंट करना हो रहा है, 65,000 का पेमेंट आज की तारीख में करना हो रहा है, ठीक है। बट यही एक्सचेंज रेट अगर सपोज मान लो बढ़ गया, that means Indian currency have weaken, Indian currency weak हो गई एंड एक्सचेंज रेट 65 से बढ़ के 70 हो गया, तो इन दैट सिचुएशन क्या आपको लग रहा है आईफोन महंगा हो जाएगा? यस, ऑब्वियस सी बात है आईफोन महंगा हो जाएगा। And one of the reason कि आज की तारीख में जो आपको आईफोन की प्राइस में हाइक देखने को मिल रहा है वो काफ़ी बार इसके कारण हो सकता है। एंड इसीलिए ये जो रिस्क है ना उसको अवॉइड करने के लिए आज के आज के ज़माने में सारे बिजनेसेस ये स्ट्रेटेजी फॉलो करते हैं। They do open up multiple manufacturing units in multiple countries, जिसके कारण क्या हो कि ये एक्सचेंज रेट का रिस्क ना उसको फेस करना पड़े। ओके, अब मान लो कि ये नहीं होता, यूएसए से आईफोन आता 65 के रेट से आता तो 65,000 का आईफोन होता है, एंड अगर 70 रेट हो जाता है तो 70,000। और इसके कारण होता क्या है कि जो उसकी कंपटीटर की प्रोडक्ट चीप दिखने लगती है एंड आईफोन महंगे दिखने लगते हैं। हालांकि इसमें आईफोन का कोई हाथ नहीं है। The reason behind this increase in price was exchange rate. And exchange rate मैंने बोला स्टार्टिंग में उस हिसाब से कि फॉरेक्स एग्जैक्टली देखने जाए तो इकोनॉमी के फैक्टर्स के कारण प्लस माइनस होते रहता है। यहाँ पे RBI and government foreign exchange rate को, को मैनिपुलेट कुछ हद तक कर सकती है डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली। ओके, जैसे कि आज मान लो कि आ, अपना ये आरबीआई रेपो रेट या तो रिवर्स रेपो रेट या तो इस तरीके से जो इंटरेस्ट रेट के साथ जो खेल रही है, हालांकि इंटरेस्ट रेट के साथ प्लस माइनस जो होता रहता है उसमें आरबीआई का कोई एज सच इंटेंशन नहीं होता है कि हमको फॉरेक्स में प्लस माइनस करना, नहीं, वो बाई प्रोडक्ट हो जाता है फिर। But yes, RBI and government की पॉलिसीज एंड अपने रूल्स के कारण फॉरेक्स हिलता है। ओके, सो इस रिस्क को अवॉइड करने के लिए भी कुछ ऑप्शंस हैं and one of the option for the economical risk is, मैंने बोला कि आप मल्टीपल कंट्रीज़ के अंदर अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोल के रखो, अपना बिजनेस स्प्रेड करके रखो, ताकि एक कंट्री का इकोनॉमिकल पोजीशन आपके धंधे को हिला ना दे।
Okay, and the last risk in the forex is the translation risk. ये सिर्फ मैं थियरी डिक्टेट कर रहा हूँ and I think it is an important, मतलब फॉर बेटर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, आपको समझने के लिए कि क्यों ये चैप्टर की ज़रूरत हुई, why do we want, uh, the hedging, why want, why do we want derivatives, हमको क्यों ज़रूरत रह गई, ठीक है। सो उसके लिए पता तो होना चाहिए कि किस किस तरीके से फॉरेक्स धंधे को नेगेटिवली इंपैक्ट कर सकता है। And once you know that yes this matter is a very serious for any businesses, तब जाके आप थोड़ा सीरियस बनोगे उसके मिटिगेशन स्ट्रेटेजीज को समझने के लिए। अदरवाइज तो आपको ऐसा लगेगा कि नहीं सर इसकी क्या ज़रूरत नहीं है, बहुत बड़ा रिस्क है। That's why each and every company have to follow, have to, have to use this derivatives strategy. So बहुत ही प्रैक्टिकल एस्पेक्ट से मैं बात कर रहा हूँ कि जो कुछ भी हम पढ़ेंगे आगे वो प्योरली प्रैक्टिकल है, it's not just and just theoretical aspect. Okay, so, uh, आगे बढ़ते हैं। The third risk which I was talking about and that is the translation risk. ये कंसोलिडेशन के कारण अराइज होता है। Let's say suppose there is one company in the Dubai और let's say suppose in USA. अभी होता क्या है कि हमने प्रेडिक्ट किया था कि उसका जो, अ, असेट्स वगैरह है, ठीक है, वो कंसोलिडेट होके हमारी, अ, बैलेंस शीट में जब मिलेगा, उस टाइम पे हमने अज्यूम किया था कि the exchange rate is 65, but reporting date पे या तो ईयर एंड डेट पे वो एक्सचेंज रेट हो गया 70 या 75 या तो कम हो गया, तो उसके कारण जो हमारी बैलेंस शीट हिल जाती है ना, ठीक है, फाइव, फाइव परसेंट से टू परसेंट, थ्री परसेंट से वो बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करती है। हालांकि, हालांकि ट्रांसलेशन रिस्क जो मैं बोल रहा हूँ कि ये एक्सचेंज रेट की मूवमेंट के कारण कंसोलिडेट करते टाइम पे जो बैलेंस शीट हिलेगी वो उतना बड़ा मेजर रिस्क नहीं है, उसके पूछ उसको कोई सोल-, उसको मतलब मिटिगेट करने के लिए लोग कोई कुछ करता भी नहीं है, ठीक है। But when I am just explaining the risk at that time I just need to explain all the risk, okay. Otherwise उसको मिटिगेट नहीं करना है, उसका कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। आ, क्यों एंड करना क्यों नहीं चाहिए बताता हूँ। चलिए सपोज मान लो स्टूडेंट्स की हमारी बैलेंस शीट हिल भी गई, तो उससे क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ बैलेंस शीट ही हिली है ना, हमारा रेवेन्यू तो कुछ चेंज नहीं हुआ है एंड हमारा वैल्यूएशन उतना ज़्यादा चेंज नहीं होगा। एंड खास करके आप सबको पता होगा कि जो शेयर बाज़ार है, शेयर मार्केट है, या तो आपने I P Os वगैरह जब देखते हैं तब हमेशा कोई भी कंपनी का वैल्यूएशन कैश फ्लो के बेसिस पे होता है, ठीक है। एंड आपने AFM के अंदर ही आपने जो, अ, इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की चीज़ें जो आपने देखी होगी, काफ़ी सारी जगह पे मैं भी बोलता हूँ एंड आपने पढ़ा भी होगा कि exactly what matters the cash flows, हमेशा कैश फ्लोज मैटर करेंगे एंड not the profits. हम इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में जब बहुत ही स्टार्टिंग में मैंने समझाया होगा कि कैश फ्लो बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं when you want to evaluate any project और एनी कंपनी। सो आज फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के टाइम पे, कंसोलिडेशन के टाइम पे अगर ये थोड़ी बहुत मूवमेंट नज़र आती है, हालांकि वो कोई मूवमेंट एक्चुअली में तो हुई नहीं, सिर्फ और सिर्फ वो रिपोर्टिंग के टाइम पे हुआ है। एंड हमारा cash flow predictions are as it is, हमारे कैश फ्लोज तो ऐसे ही आ रहे हैं सेम वे में। So because of that reason share market उतना ज़्यादा अफेक्ट नहीं होगा। सो दैट्स वाई इस चीज़ को मिटिगेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बट जो पहले दो चीज़ें हैं ना स्टार्टिंग में, transaction risk and the economical. Economical तो आप समझ गए होंगे कि उसके कारण हम कंपनी को फ़र्क पड़ता है, यस, एंड कैश फ्लो में फ़र्क पड़ता है। एंड ट्रांजैक्शन में क्या होता है कि लेट्स सपोज मेरे को दस हज़ार डॉलर्स रिसीव होने वाले थे एंड एक्सचेंज रेट की मूवमेंट के कारण वो कन्वर्ट, मतलब दस हज़ार होने वाले थे, दस हज़ार डॉलर्स एंड सिक्सटी का रेट पकड़ के चलो तो आपको क्या हो जाएगा, साठ लाख रुपए आपको आने वाले थे, बट आपका रेट गिर गया एंड आपको अकाउंट में ऐसे फिफ्टी एट लैक्स, तो आप सोचो आपका रेवेन्यू कम हो गया। सो ट्रांजैक्शन रिस्क पहला वाला एंड सेकंड इकोनॉमिकल रिस्क, दोनों रिस्क बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको मिटिगेट करना पड़ेगा। बट जो थर्ड रिस्क मैंने बोला ट्रांसलेशन रिस्क, उसको बहुत मिटिगेट करने की ज़रूरत नहीं है। Okay, so I hope you got it. अभी हम आते हैं हमारे मेन पॉइंट के ऊपर, which is the derivatives. Derivatives एक तरीके से मैंने पहले बोल दिया कि it's risk management strategy. Risk management को यहाँ पे इन लोगों ने वर्ड यूज किया है hedging. Okay, it's a simple synonym. You are hedging yourself against the unfavourable situation. आप अनफेवरेबल सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए कुछ ना कुछ कर रहे हो। सो रिस्क को मैनेज करना है। अभी काफ़ी बार derivatives को बेटिंग भी बोला जाता है, शर्त, लॉटरी भी बोला जाता है। लॉटरी तो नहीं बोल सकते हैं, बट बेटिंग तो प्योरली बोल ही सकते हैं, ठीक है। सो बेटिंग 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 एक सट्टा, सट्टा जब बोलता है तो एक नेगेटिव इम्पैक्ट आती है कि सर ये derivatives तो गलत है, it's not ethical thing to bet on something, सही है। सो सर ये गलत बात है। काफ़ी बार काफ़ी लोग इसको बेटिंग जब बोलता हूँ उसका एक और सिनोनिम निकल के आता है स्पेकुलेशन। स्पेकुलेशन मतलब अंदाज़ा, आज विराट कोहली हंड्रेड मारेगा नहीं मारेगा, ठीक है, वो एक तरीके से बैटिंग भी है और एक स्पेकुलेशन भी है। आपको पता नहीं है क्या होने वाला है, यू आर जस्ट स्पेकुलेटिंग कि इतना पैसा रख रहा हूं, इतना होगा तो मुझे इतना मिलेगा। Okay, that's betting, that's a speculation. So derivatives को काफ़ी बार इस नज़रिए से भी देखा जाता है, बट हम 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 टेम्परेरीली सिर्फ और सिर्फ अच्छे एस्पेक्ट के बारे में बात करेंगे। हालांकि प्रैक्टिकल लाइफ की बात करो तो ये जो derivatives है Frankly speaking 90 to 95% लोग Derivatives का यूज़ करते हैं for the betting purpose, for the speculation purpose. Only 5 to 10 percentage businesses actually uses this derivatives for the risk management purpose. Risk को मैनेज करने के लिए सिर्फ और सिर्फ यूज़ करने, मतलब जेन्युइन वे में Derivatives को यूज़ करने वाले लोग सिर्फ फाइव टू टेन परसेंटेज है। बाकी सारे लोग एफ एंड ओ मार्केट जो बोलते हो ना, प्रैक्टिकल लाइफ में जो दिखता है इंट्राडे एंड खास करके एफ एंड ओ ज़्यादातर यूज़ होता है, एफ एंड ओ को ज़्यादातर Derivatives बोला जाता है। तो एफ एंड ओ मार्केट में ज़्यादातर लोग ऐसे ही होते हैं, बैटिंग ये स्पेकुलेटर्स ही होते हैं। They don't have any kind of personal business risk, just उसको उसमें से कमाना है, इसलिए वो Derivatives में एंटर करता है। ठीक है, उसका खुद के बिजनेस रिस्क मिटिगेशन के साथ कोई लेना देना नहीं है। ओके, सो बट हम वो सारी चीज़ों को अवॉइड करेंगे, हम थोड़ा फोकस हमारे बिजनेस रिस्क मिटिगेशन के ऊपर ज़्यादा रखेंगे। बट चलिए समझते हैं इसको। Now Derivatives हालांकि बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है कि हमने विराट कोहली का एग्जाम्पल लिया। Let's suppose Virat Kohli के ऊपर हम लोगों ने शर्त लगाया, हम लोगों ने बैटिंग किया। अभी स्टूडेंट्स मैं यहाँ पे जब जब बैटिंग बोलूँगा <laughs> अब समझ जाना Derivatives की बात कर रहा हूँ, एंड थोड़ा बहुत इनफॉर्मल वे में हम लैंग्वेज में हम इस चीज़ को समझेंगे। आ, जब जब बैटिंग बोल रहा हूँ तब मेरा मतलब ऐसा नहीं है कि हम लाइक काइंड ऑफ अनएथिकल चीज़ कर रहे हैं एंड uh, हम स्पेकुलेशन कर रहे हैं, ऐसा मतलब नहीं है। uh, मेरी आदत है Derivatives बैटिंग मतलब इंटरचेंजेबली यूज़ कर लेता हूँ। सो हमने बेट लगाया कि विराट कोहली जो है वो हंड्रेड प्लस मारेगा, ठीक है, वो हंड्रेड क्रॉस कर देगा, वो सदी मार देगा, सेंचुरी कर देगा। तो that is what that is about our opinion, वो हमारा ओपिनियन है। हमने दूसरी पार्टी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट किया कि देख मेरा ओपिनियन है विराट कोहली सेंचुरी मारेगा, एंड दूसरी पार्टी बोली कि नहीं नहीं विराट कोहली सेंचुरी नहीं मारेगा, वो हंड्रेड से नीचे रहेगा। तो हम दोनों ने अग्री कर दिया कि हंड्रेड से ऊपर अगर मारे, ठीक है, तो पर रन ऊपर जितने भी रन मारे उसमें एक रन जितना ज़्यादा मारेगा उसमें हर एक रन पे तू हज़ार रुपये मेरे को देगा। ओके, तो मैंने सामने वाले बंदे को बोला सौ से ऊपर जितने रन वन थाउजेंड पर रन तू मेरे को देगा। सो एक सौ दस मारेगा तो दस हज़ार तुझे मुझे देना पड़ेगा। ओके, एंड सामने उल्टा अगर वो हंड्रेड से नीचे गया तो जितना भी नीचे जाएगा वन थाउजेंड मैं तुझे दूंगा। तो it's a simple betting, okay, it's a simple betting. So यहाँ पे क्या लग रहा है आपको कि ये सिचुएशन के अंदर होता क्या है कि हंड्रेड के ऊपर एक बंदे को फ़ायदा, हंड्रेड के नीचे दूसरे बंदे को फ़ायदा। It's a purely betting, betting and betting. अभी जब मैं ये बैटिंग की बात करता हूँ, लोगों को ऐसा लगता है कि सर जो ऊपर की बेट लगाए बैठा है बंदा, ठीक है, आ, उसको प्रॉफिट, उसको जो प्रॉफिट है, ठीक है, वो अनलिमिटेड है, काइंड ऑफ अनलिमिटेड है, क्योंकि सौ से ऊपर तो कितने भी रन मार सकता है, ठीक है, बट जो ऊपर की बेट लगाया बैठा है उसका लॉस एक लिमिटेड है। अपार्ट फ्रॉम दैट जो नीचे बैठा हुआ है बी वाला बंदा, ठीक है, वो उस बंदे का गेन गिनो, उसका प्रॉफिट तो लिमिटेड है। क्यों? क्योंकि सौ से नीचे तो कितने हो सकते हैं, जीरो रन, तो उसको गेन कितना होगा, हंड्रेड रन का होगा, ठीक है, बट वो गंवाने के लिए तो बहुत ज़्यादा गंवा सकता है, ठीक है। So it's a purely simple contract between the two parties, जहाँ पे एक बंदे का ओपिनियन ऐसा है कि ये बढ़ेगा, दूसरे बंदे का ओपिनियन ऐसा है कि ये गिरेगा, ठीक है, मतलब ये कम रहेगा। सेम वे में जैसे कि हम लोग ये रन का बेटिंग का बात करें, सेम वे में शेयर्स के अंदर भी हो सकता है कि ऐसे ऐसे बैंक का जो शेयर्स है, मैं आज से प्रिडिक्ट कर रहा हूँ तीन महीने बाद, I am betting कि तीन महीने बाद ये ऐसे ऐसे बैंक का शेयर्स एट हंड्रेड से प्लस जाएगा, एंड दूसरा बंदा ऐसा ओपिनियन में बैठा हुआ है कि नहीं वो एट हंड्रेड से ऊपर नहीं जाएगा। Got it? So once again it's a simple betting, it's a derivative. अभी भी मैं बहुत ज़्यादा डेप्थ में, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट पे नहीं आया हूँ, मैं सिर्फ आपको फील दे रहा हूँ कि how we are betting on different different assets, different different variables. One more example is the fuel price. Suppose airline industry है, ठीक है, आ, उसके लिए जो फ्यूल प्राइस है वो बहुत ही क्रूशियल है, बहुत ही क्रूशियल है, क्योंकि फ्यूल प्राइस के बेसिस पे ही उन लोगों के धंधे का प्रॉफिट या तो लॉस डिसाइड होता। अब मैं थोड़ा है ना बिजनेस पर्सपेक्टिव पे आ रहा हूँ। पहले दो एग्जांपल प्योरली बेटिंग थे, ठीक है, वो स्पेकुलेटर वाला एग्जांपल था, बट अभी मैं आ रहा हूँ धंधे के अंदर। मैंने पहले ही बोला कि स्पेकुलेशन थोड़ा मार्केट में ज़्यादा होता है, कम बिजनेस एंगल से बहुत कम लोग इसको देखते हैं। हम देख रहे हैं यहाँ पे अभी बिजनेस एंगल से। सपोज एयरलाइन इंडस्ट्री है, पूरा का पूरा बिजनेस फ्यूल के ऊपर है। एयरलाइन इंडस्ट्री वालों ने अपना कॉस्टिंग, अपना बजटिंग, अपना फ्यूचर का प्रेडिक्शंस, अपने फ्यूचर के सारे के सारे गोल्स, अपने प्राइसिंग, ठीक है, वो इस हिसाब से बना के रखे है कि दे अज्यूम्ड कि हमारे फ्यूल का प्राइस क्या रहेगा, हंड्रेड रहेगा। ओके, फ्यूल का प्राइस हंड्रेड को पकड़ के चले हैं। एंड अगर मान लो ये कुछ ना किया होगा तो भी एयरलाइन वालों को ऑब्वियसली एक फ्यूल, अगर फ्यूल प्राइस बढ़ता है तो दर्द तो होता है कि नहीं होता है? यस। तो जब जब फ्यूल का प्राइस बढ़ेगा अंदर एक पेन होगा, मज़ा नहीं आएगा। And yes, it's a risk, it's a risk कि फ्यूल का प्राइस बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है, किसी को पता नहीं है क्या होगा। एंड डू यू थिंक कि ये एयरलाइन के लिए सबसे बड़ा रिस्क है? Yes, it's, it's the biggest risk for the airline industry कि अगर फ्यूल का प्राइस बढ़ गया तो प्रॉब्लम हो जाएगा, कम हुआ तो मज़े आ जाएंगे।
Got it? But airline industry is okay कि अगर सौ का दाम रहेगा ना तो कोई बात नहीं, चल जाएगा, क्योंकि हमने सब कुछ बजटिंग वगैरह करके रखा, हमने हमारी प्राइसिंग उस हिसाब से सेट की है कि सौ का दाम अगर रहेगा ना फ्यूल का, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। It's a risk free business at that time. अगर सौ का दाम रहता है तो हमको श्योर शॉर्ट प्रॉफिट होगा, अप्रॉक्सीमेटली उतना प्रॉफिट होगा, ठीक है। अभी यहाँ पे उन लोगों के पास एक ऑप्शन है कि कुछ ना करें, कुछ नहीं करेंगे तो रिस्क है, प्राइस बढ़ी प्रॉफिट कम, लॉस हो सकता है, प्राइस कम हुई प्रॉफिट बढ़ जाएगा, बट ऐसे रिस्क नहीं ले सकते हैं ना, ठीक है, ऐसे रिस्क नहीं ले सकते। What they thought, let's mitigate this. तो उन लोगों ने क्या किया है, they entered into the derivatives, उन लोगों ने एंटर कर दिया Derivatives के अंदर, एंड उन लोगों ने बोला कि अगर फ्यूल का प्राइस सौ से ऊपर गया तो मेरे को, मेरे को फ़ायदा होना चाहिए, मैं बेट कर रहा हूँ, मैं सट्टा लगा रहा हूँ, मैं स्पेकुलेशन कर रहा हूँ कि फ्यूल का दाम सौ से ऊपर जाएगा, सौ से ऊपर जाएगा। Let me share the screen now. Now इसी एग्जाम्पल को हम बहुत ही यहाँ पे समझते हैं। यस, जस्ट अ सेकेंड। हम क्या बात कर रहे थे कि स्टूडेंट्स हम वी आर रेडी कि सौ का अगर दाम रहता है ना तो चल जाएगा, बट सौ का दाम पर litre, okay got it. So ये है। बट हम अभी क्या कर रहे हैं Derivatives के अंदर, हम सट्टा लगा रहे हैं कि अगर सौ के दाम से ज़्यादा गया ना, ज़्यादा हो गया फ्यूल का प्राइस, तो अपने बेट लगा रहे हैं ऊपर अपसाइड, ठीक है, अपसाइड बेट लगा रहे हैं, गॉट इट। तो अपसाइड बेट लगा दिया। तो अभी होगा क्या कि सपोज मान लो आज से दो महीने के बाद यही फ्यूल का प्राइस एक सौ दो हो गया तो क्या होगा? तो हमने बेट लगाया था, सही है, हमने बेट लगाया था कि अगर एक सौ दो हो गया तो अपने को क्या होगा, बेट लगाया था, शर्त लगाया था, तो अपने को डिफरेंस का दो रुपये मिलना चाहिए। एंड हमने जो शर्त लगाया था हम उसमें सक्सेसफुल हुए, तो अपने को क्या हो जाएगा, Derivatives के अंदर फायदा हो जाएगा, Derivatives के अंदर फायदा हो जाएगा। वाई? बिकॉज हमने जो शर्त लगाई थी, अपसाइड शर्त लगाई थी, हमने प्रिडिक्ट किया था, हमने सट्टा लगाया था कि सौ से ऊपर जाएगा, वो हमारा सही निकल गया, तो उसके कारण एक बंदे को प्रॉफिट हो गया। तो ऑब्वियसली हमारे साथ जिसने उल्टा कॉन्ट्रैक्ट किया था कि सौ से नीचे जाएगा, जैसे विराट कोहली के केस में नहीं हुआ था कि एक बंदे ने प्रेडिक्ट किया था कि सौ से ऊपर जाएगा, दूसरे ने प्रेडिक्ट किया था नहीं नहीं सौ से नीचे, तो ऑब्वियसली एक बंदे का प्रॉफिट दूसरे बंदे का लॉस, और तो आमने सामने ही होता है, ठीक है। आप सबको पता है कि शेयर मार्केट में कभी कोई, कभी कोई गवर्नमेंट ना ही कोई फंडिंग देती है, कोई लॉस बेयर करती है। एक बंदे का स्टॉक मार्केट का, एक बंदे का ऑप्शंस, Futures, Derivatives का प्रॉफिट दूसरे बंदे का लॉस, लॉस, लॉस ही होता है। कोई कहीं से पैसा नहीं आता है। ये पूरी की पूरी जो मार्केट है वो सिर्फ पैसा घुमा घुमा रही है, ठीक है। So that means if suppose मैंने आज कहीं कोई स्टॉक के अंदर पैसा कमाया है तो that means किसी ने आज पैसा गवाया होगा, सही है। सो, मैंने जो प्रेडिक्ट किया था उसके कारण ना मेरे को यहाँ पे क्या हो गया, दो रुपये का फ़ायदा हो गया। एंड ऑब्वियसली स्टूडेंट्स Derivatives में ऐसा ही होता है एफ एंड ओ मार्केट में कि सिर्फ और सिर्फ डिफरेंस अमाउंट होती है ना वो ही एडजस्ट होती है, ठीक है। मैंने तो सिर्फ शर्त लगाया था कि ये ये सौ से ऊपर जाएगा, ओके, सो डन है। अभी आप बोलोगे कि ओके सर एक सौ दो हो गया, अपने को फ़ायदा हो गया, तो क्या students, how how it is a risk management. Students आप समझो, हमारा रियल बिजनेस एक अलग साइड है एंड Derivatives एक अलग साइड है। बिजनेस के अंदर अपने को रिस्क लग रहा था कि अगर ये पेट्रोल फ्यूल का प्राइस अगर सौ से एक सौ दो हो गया ना तो अपने को धंधे में लॉस हो जाएगा, बिजनेस के अंदर अपने को लॉस बेयर करना पड़ेगा and I don't want that loss of one zero two, okay. So इसीलिए मैं Derivatives में एंटर हुआ। Derivatives में मैंने, मैंने ऐसा शर्त लगाया जिसका मुझे डर था। मुझे डर था कि अगर ये सौ से ऊपर गया ना तो मेरे को धक धक होगा, ठीक है। मेरे को डर था कि मेरे को लॉस होगा, सो that's why मैंने उसी हिसाब से अपसाइड बैटिंग किया था। हमेशा स्टूडेंट्स याद रखना, Derivatives के अंदर आपको जिस चीज़ का रिस्क लग रहा है उसी साइड का आपको बैटिंग करना चाहिए, ठीक है। Let's say suppose आपको टेम्परेचर, टेम्परेचर एसी का, एसी की कंपनी है, उसको ऐसा है कि आज की तारीख में विंटर्स के अंदर let's say average temperature twenty five रहता है, ये एसी की कंपनी है ना तो समर आएगा, sorry. So let's say suppose forty का एवरेज टेम्परेचर है। अब एसी की कंपनी बोल रही है कि अगर टेम्परेचर बढ़ गया ना तो बिजनेस के अंदर फ़ायदा होगा, बट जहाँ पे फ़ायदा होगा उसको क्यों मिटिगेट करना है? We were talking about risk, the negative aspect. तो एसी कंपनी सोच रही है कि अगर फोर्टी से नीचे गया ना तो बिजनेस में लॉस होगा, करेक्ट है। तो नाउ जहां पे आपको धक धक हो रहा है, जहां पे आपको डर लग रहा है कि अरे भगवान अगर समर के अंदर टेम्परेचर कम रह गया तो कोई एसी नहीं खरीदेगा, तो मेरे को धंधे में लॉस हो जाएगा, यहाँ पे बिजनेस लॉस हो रहा है, तो बिजनेस के अंदर क्या है, रिस्क है। इसी रिस्क को मिटिगेट करने के लिए मैं Derivatives मार्केट में क्या करूंगा, मैं Derivatives मार्केट में बेट लगाऊंगा, मैं शर्त लगाऊंगा कि टेम्परेचर फोर्टी से कम रहने वाला है, मैं यहाँ पे कम की शर्त लगाने वाला हूँ। इसके कारण क्या हो जाएगा कि अगर Derivatives मार्केट में अगर फोर्टी से कम की लिटरली टेम्परेचर रह गया तो होगा क्या, मेरे को डिफरेंस मिलेगा, डिफरेंस पॉजिटिव आएगा, मेरे को प्रॉफिट होगा Derivatives में। तो इन that that case मेरा बिजनेस का loss will going to be set off against derivatives profit.
जब आपके सामने ऐसी सिचुएशन आ जाती है ना, तभी आप बोल सकते हो कि you have eliminated risk, you have eliminated risk. Obviously जिस चीज़ का आपको लॉस का डर है उसी चीज़ का आपको सामने Derivatives में बेटिंग एंटर करनी चाहिए, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे एयरलाइन के अंदर भी ऐसा ही था कि प्राइस बढ़ने का, प्राइस इंक्रीज होने का डर था। 100 से 102 हो गया तो, तो, तो मेरा धंधे का लॉस हो जाएगा। तो जब जिस चीज़ का मेरे को डर लग रहा है धंधे का लॉस का, उसी का मैं बैटिंग लगा रहा हूँ। उसके कारण होगा क्या कि अगर मेरे को डर लग रहा है कि टेम-, अपना फ्यूल का प्राइस बढ़ गया तो क्या होगा, धंधे में लॉस। बट डोंट वरी, उसके कारण अगर सेम, सेम चीज़ का मैंने बैटिंग लगाया है तो फिर Derivatives में तो मैं जीत जाऊंगा ना। बिजनेस में भले ही हार गया बट सेम चीज़ में Derivatives में जीत जाऊंगा। तो एक, एक जगह पे हार, एक जगह पे जीत, अपने आप अपना क्या हो जाएगा, प्रॉफिट लॉस स्क्वायर ऑफ हो जाएगा। एंड मैं जहाँ पे था वहाँ पे वापस आ जाऊंगा। मेरे को तो फ्यूल कितने में पड़ा, 100 में पड़ा। हाँ, एक्चुअल रियल सिनारियो के अंदर एक्चुअली में 102 में फ्यूल पड़ा था, बट मैंने सामने बैटिंग किया था और उसके कारण मेरे को वो 2 का प्रॉफिट वहाँ से आया। सो अपने आप मेरे को तो नेट, नेट, नेट बोलने जाओ तो फ्यूल कितने में पड़ा, 100 में ही पड़ा। इससे टोटली ऑपोजिट भी हो सकता है students, it's not like that. Suppose मान लो हमने प्रेडिक्ट किया था, ठीक है, चलिए अज्यूम कर लेते हैं। हाँ, हालांकि हमको डर था, हमको डर था कि 100 से बढ़ गया तो, तो obviously fuel market airline industries को यही डर लगा रहता है कि अगर मान लो फ्यूल का प्राइस बढ़ गया तो 102 हो गया, तो डर था ना, उसके कारण मैंने क्या किया, अपसाइड बैटिंग किया। बट भगवान ने उल्टा कर दिया, मार्केट के अंदर उल्टा हो गया कि फ्यूल का प्राइस कम रह गया, फ्यूल का प्राइस रह गया 95। तो आपको क्या लग रहा है, मैं शर्त जीत गया हार गया? ऑब्वियसली मैंने बेटिंग किया था, अपसाइड के लिए बेटिंग किया था, बट टेम्परेचर तो 95 रह गया, सॉरी टेम्परेचर नहीं, फ्यूल प्राइस, ओके, तो फ्यूल प्राइस 95 रह गया। तो क्या आपको लग रहा है Derivatives में मेरे को लॉस होगा? ऑब्वियसली मेरे में शर्त आ गया, हार गया ना, तो शर्त हार गया तो लॉस हो गया। कितने का लॉस हो गया? 5 का लॉस हो गया, ठीक है। बट डोंट वरी ना, Derivatives का लॉस हुआ, डोंट वरी, बिजनेस में जीत गए आप। कैसे? आपने, आपको लग रहा था कि 100 रुपए का फ्यूल आएगा, बट एक्चुअली फ्यूल कितने में आया? हाँ, 95 का आया फ्यूल, ठीक है। तो 95 में एक्चुअली में आपको फ्यूल की कॉस्ट आई है। अपार्ट फ्रॉम दैट आप Derivatives में हार गए ना, तो 5 का लॉस भी तो हुआ। तो नेट नेट आपको फ्यूल कितने में पड़ा? नेट नेट आपको फ्यूल पड़ा 100 में, ठीक है। सो आपको इस आपको लग रहा होगा कि सर ऐसा, ऐसा नहीं करना चाहिए, Derivatives तो गलत है सर, अपने को अच्छा खासा 95 में फ्यूल मिल रहा था, Derivatives के लॉस के कारण हमारा खामखा खर्चा बढ़ गया। बट स्टूडेंट्स, जिस दिन हम ये Derivatives वगैरह में एंटर होते हैं उस दिन थोड़ी ना पता होता है कि फ्यूल की प्राइस कहाँ तक पहुँचेगी, ऊपर जाएगी नीचे जाएगी, ठीक है। आज से 3 महीने के बाद का सिचुएशन किसको पता है? सो यहाँ पे इस बंदे को पागल मत समझना कभी भी कि ये बंदा क्या कर रहा है, अरे यार डेरिवेटिव नहीं करना चाहिए था, अपसाइड बैटिंग नहीं करनी चाहिए थी, डाउनसाइड बैटिंग करनी चाहिए थी। अरे वो सी चीज़ किसको पता होती है क्या होगा क्या नहीं।
सो दैट्स वाई आपको यहाँ पर रिस्क मैनेजमेंट करने के लिए Derivatives एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। जब मैं बोलता हूँ ये risk management and derivatives, it's kind of you are eliminating the risk, ठीक है। सो आपको एलिमिनेशन क्यों कर रहे हो? बिकॉज बहुत ज़्यादा रिस्क है जो आप हैंडल नहीं कर पा रहे हो। You are not able to, you will not be able to handle this much amount of the risk, so that's why you are mitigating it by the derivatives. Risk ले रहे हो, ठीक है, रिस्क ले रहे हो तो दोनों चीज़ें होगी, अच्छी बात भी होगी, बुरी बात भी होगी, ठीक है, आपको फ़ायदा भी होगा, नुकसान भी होगा। But if you are mentally prepared कि रिस्क नहीं लेना है, मेरे बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है, तो फिर Derivatives में आना पड़ेगा। रिस्क नहीं लिया है तो भूल जाना, आपको कभी फ़ायदा भी नहीं होगा। हमने अभी अभी यहाँ पे देखा फ्यूल वाले को क्या हुआ कि कोई भी सिनारियो आया, फ्यूल का प्राइस बढ़ा या कम हुआ, एट द एंड उसको नेट नेट तो फ्यूल को कितने में पड़ा था, हंड्रेड पे। ओके, सो जब आप रिस्क मिटिगेशन करते हो, Derivatives में जाते हो, तो ना ही फ़ायदा होता है ना ही नुकसान होता है, अपने आप दोनों पोजीशन स्क्वायर ऑफ होके आपको तो नेट नेट हंड्रेड पे ही फ्यूल पड़ेगा। सो हम जो कब से Derivatives के बारे में बात कर रहे हैं, बहुत ही बड़ा कॉन्सेप्ट है। दैट मीन्स, uh, बहुत इजी भी नहीं है, uh, बहुत सारी मेथडोलॉजीज है। Derivatives हम कब से यूज़ कर रहे हैं वर्ड, uh, एक बेसिक कॉन्सेप्ट बेसिक एग्जांपल के थ्रू समझाया मैंने आपको कि कैसे, uh, Derivatives एग्जैक्टली है कि it's a simple betting, and कैसे यूज़ किया जा सकता है बेटिंग को, बट उसकी बहुत सारी मेथड्स है। बहुत ही पॉपुलर मेथड्स अगर मैं बताऊं तो Derivatives की पॉपुलर मेथड्स में हालांकि Futures आते हैं, Futures कॉन्ट्रैक्ट आते हैं, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स आते हैं, ऑप्शंस आते हैं, कॉल एंड पुट ऑप्शंस वगैरह आते हैं, मनी मार्केट हेजिंग होता है, वो भी एक वंस अगेन अच्छी सी FOREX Hedging की स्ट्रेटेजी है, FOREX Hedging का एक ऑप्शन है। सो फॉरेक्स स्वैप्स है, इंटरेस्ट रेट हेजिंग आएगा उसके बाद वाले चैप्टर में। सो, uh, बहुत सारी चीज़ों को अपने को पढ़ना है। मेरा यहाँ पे पर्पज़ ये रहेगा कि मैं आपको कंसेप्चुअल एस्पेक्ट्स हर एक ऑप्शंस के सिखाऊंगा। आ, बहुत कुछ बीच बीच में यहाँ पे आ, इन लोगों ने थियरीज वगैरह डाली हुई है, वो मैं आ, नहीं समझाने वाला हूँ। थियरीज कैन बी लाइक खुद से हो सकती है सेल्फ स्टडी में। स्टूडेंट्स को जनरली यहाँ पे जो दिक्कत आती है ना वो कॉन्सेप्ट में आती है। आज मान लो मैंने आपको Derivatives या तो फॉरवर्ड या तो Futures या तो ऑप्शन सिखा दिया, समझा दिया, बट वो लॉन्ग टर्म में याद नहीं रहता है, ठीक है। ये कोई फार्मूला बेस्ड नहीं होगा, इन सब के पीछे एक लॉजिक होना चाहिए। एंड अगर आप ये पहली बार या after very long time if you are learning this once again, revising this all this things, तो इसका लॉजिक याद रखने में डिफिकल्टी होगी। पहली बार मैं जब समझाऊंगा, हाँ दिमाग में घुस जाएगा, लॉजिक समझ में भी आ जाएगा, बट दो दिन बाद मैं आपसे अगर पूछूं कि give me the reason, explain me the futures contracts, maybe maybe आप ना समझ पाओ। सो ये Lectures इसलिए मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ जिसमें सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट्स कवर हो, जिसके कारण अगर फ्यूचर में आपको ये सारी चीज़ों का एक क्विक रिवीजन चाहिए फॉर कॉन्सेप्ट्स ओनली, कि हाँ सर मेरे को डिटेल प्रैक्टिस नहीं करनी है, ठीक है, मुझे सिर्फ रिवाइज करवा दो Futures एग्जैक्टली था क्या, मुझे रिवाइज करवा दो फॉरवर्ड क्या था, सर मुझे रिवाइज करवा दो ऑप्शंस क्या था, सभी के लॉजिक्स रिवाइज करवा दो, सर आपने क्या कैसे Futures सिखाया था, ठीक है सर आपने क्या क्या चीज़ें कौन से सीक्वेंस में सम कॉल सॉल्व करना वो सिखाया था, सर आपने एग्जाम्पल्स लिए थे, सर वो सिखाओ, ठीक है। सो, uh, क्यों मैं बीच में एग्जाम्पल्स भी लूँगा, क्योंकि हर एक चीज़ को फिगर्स के थ्रू अगर हम समझेंगे तो ज़्यादा इजीली एब्जॉर्ब हो जाएगा इनिशियल लेवल पे। नेक्स्ट टाइम रिवीजन के टाइम पे भी आपको वो एग्जाम्पल्स ही आपको दिमाग में आएगा, एग्जाम्पल्स के थ्रू ही रिवीजन ज़्यादा मज़ा आएगा। I will not dictate, I will not explain just and just theories, okay. चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आते हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। बट हालांकि एक चीज़ मैं वो बताना भूल गया, अब तक जो हम पढ़ रहे थे ना वो हेजिंग Derivatives पढ़ रहे थे जनरल टर्म्स में। है Derivatives का एक जनरल डेफिनेशन बोलो तो होता क्या है कि it derives its value from its variable, from its assets. That means betting की जब हम बात कर रहे हैं, ऊपर जाएगा तो मेरा फ़ायदा, तो मैं जीत गया, नीचे जाएगा तो तू जीत गया। ये जो बेटिंग हो रही है ना वो कोई भी असेट्स के सामने हो सकती है, कोई भी वेरिएबल के सामने हो सकती है। Let's suppose temperature, temperature पे बेटिंग लगाया तो temperature is not an asset. So that's why काफ़ी ऑथर्स यहाँ पे वेरिएबल वर्ड यूज़ करते हैं, सो that कि किसी के ऊपर भी डेरिवेटिव हो सकते हैं, किसी के ऊपर भी बेटिंग हो सकती है। बट यही बेटिंग अगर फॉरेन एक्सचेंज रेट्स के अंदर हो तो कैसे रिस्क मिटिगेशन होगा वो हम सीखने वाले हैं, ठीक है। नाउ फॉरेन एक्सचेंज रेट्स के अंदर बेटिंग क्यों करनी चाहिए, फॉरेन एक्सचेंज रेट्स के अंदर बेटिंग क्यों करनी चाहिए? हालांकि बेटिंग ये जो हम बात कर रहे हैं, आ, पहले ही बोला कि वो स्पेकुलेशन में भी यूज़ हो सकता है, बट बिजनेस एंगल से भी होगा। लेट्स सपोज आपको है ना दस हज़ार पाउंड तीन महीने बाद आने वाले हैं, दस हज़ार पाउंड आने वाले हैं तीन महीने बाद। आज की तारीख में रेट चल रहा है एक सौ तीन, आपको डर है, यू हैव एन ओपिनियन कि ये रेट है ना डाउन जाएगा, सही है। अभी देखो आपका ओपिनियन ऐसा होता कि नहीं ये तो रेट बढ़ने वाला है, तो, तो आप कुछ रिस्क मैनेजमेंट का सोचते ही नहीं ना। Why you have thought about the risk management you और why you want to eliminate this risk? Because you have an opinion कि इसके कारण अपने को लॉस हो सकता है। क्यों? क्योंकि अगर एक्सचेंज रेट कम हो गया तो अपने को कम पैसा मिलेगा, सही है। सो, इसका कुछ करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? बिकॉज मेरे को कंसर्न ये है कि मेरे को जो आने वाला है पैसा वो कम ना आए, ओके। आज का एक्सचेंज रेट जो स्पॉट रेट है, आज की तारीख में जो एक्सचेंज रेट है उतना आए एक सौ तीन में तो भी बढ़िया है, ठीक है। बट हाँ एक चीज़ याद रखना कि जब आप Derivatives में एंटर हो गए, जैसे हमने देखा था फ्यूल के अंदर, वैसे यहाँ पे भी Derivatives में कि आपको Derivatives में एंटर किए, एक्सचेंज रेट आज की तारीख में एक सौ तीन चल रहा है, लेट्स सपोज आप Derivatives में एंटर किए एक सौ तीन पे, ठीक है। That means you are mentally prepared कि मुझे 103 ही चाहिए, ना ही उससे ज़्यादा ना ही उससे कम, ठीक है। सो होगा क्या कि अगर तीन महीने बाद एक्चुअल, जब तीन महीने बाद एक्सचेंज रेट 105 हो गया, 106 हो गया, तो आपको नेट नेट 103 के रेट पे ही आपको पड़ेगा, आपको तीन से एक सौ तीन के रेट पे ही आपको रिसीवेबल आएगा, ठीक है। एंड अगर वो एक्सचेंज रेट कम हो गया तो आपको लॉस नहीं होगा, because you have entered into the derivatives, आपको नेट नेट 103 ही मिलेगा। Okay, so that's, that's where once again the same logic applies when we talk about the exchange rate derivatives or hedging the exchange foreign exchange rates. Same जो फ्यूल के टाइम पे हम लोगों ने लॉजिक अप्लाई किया था ना, ठीक है, वो सेम लॉजिक यहाँ पे अप्लाई होगा। बट पता लगना चाहिए कि क्यों कर रहा है, बिकॉज हमेशा मैंने बोला कि फॉरेक्स रिस्क कब अराइज होता है, जनरली ट्रांजेक्शन्स के कारण होता है। मुझे कोई रिसीवेबल हो रहा है या तो कोई, फिर कोई पेमेंट करना हो रहा है, ठीक है। एंड रिसीवेबल एंड पेमेंट में मुझे डर है कि जब रिसीवेबल है तो डर ऐसा है कि कहीं कम ना आ जाए पैसा, सही है। एंड जब पेमेंट करना है तब ऐसा डर है कि कहीं ज़्यादा पे ना करना हो जाए because of the exchange rates. Got it? So हम हर बार इस तरीके से ट्राई करेंगे। नाउ सबसे इजी एंड सबसे बेसिक मेथड जो है derivatives की, और वो है फॉरवर्ड रेट की, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की। Generally forward contract over the counter होते हैं। ओवर द काउंटर मतलब होता है बैंक के साथ होते हैं, मैनेजर के साथ आमने सामने बात करके होते हैं। दैट मीन्स मैं बैंक में जाऊंगा, बैंक के पास मैनेजर के साथ बात करूंगा कि मेरे को आज से तीन महीने बाद दस हज़ार डॉलर्स मिलने वाले हैं, I want to enter into the forward contract. And आज की तारीख में जो दस हज़ार पाउंड का जो रेट चल रहा है, एक सौ तीन चल रहा है, बैंक ने प्रेडिक्ट किया हुआ है कि दीपन भाई आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि तीन महीने बाद आपको ये जो दस हज़ार पाउंड आने वाले हैं, उस टाइम पे तीन महीने बाद एक्सचेंज रेट चल रहा होगा एक सौ पाँच। ओके, ऑब्वियसली स्टूडेंट्स ऐसा होता है, ऐसा ही होता है, ठीक है, कि कोई ना कोई एक फिक्स थोड़ा बहुत ओपिनियन रहता है because of the two reason. मैंने स्टार्टिंग में बोला था टू रीजंस के कारण है फॉरेक्स हमेशा फ्लक्चुएट होते हैं, एक तो इन्फ्लेशन, दूसरा होता है इंटरेस्ट रेट्स। एंड ये दोनों फैक्टर के कारण बैंक मैनेजर बोला कि दीपन भाई हमारा इन्फ्लेशन, इंडिया का इन्फ्लेशन भी हाई है, हमारा इंटरेस्ट भी हाई है, तो ऑब्वियसली हमारी करेंसी वीक होती जाएगी एवरी ईयर। तो after three, after three months हमारी करेंसी और ज़्यादा वीक होगी as compare to today and exchange rate will rise. Okay, ये सिंपल प्रिंसिपल है। तो ये प्रिंसिपल के बेसिस पे बैंक मैनेजर बोला कि दीपन भाई मैं अपना लॉस तो नहीं करवा सकता, मैं इतना प्रेडिक्ट कर सकता हूं कि depending on the exchange rates, depending on the inflation, depending on the interest rate, मुझे लग रहा है तीन महीने बाद एक सौ पाँच का रेट होना चाहिए। एंड हम इसका ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि नहीं नहीं मुझे तो आज की ही तारीख का जो 103 का है ना वही रेट मेरे को अप्लाई करवा दो, नहीं, ठीक है। वो फिक्स रेट होता है, फॉरवर्ड रेट होता है, तीन महीने का फॉरवर्ड रेट होता है, that will be locked on, वो लॉक हो जाएगा, आपके लिए लॉक हो जाएगा, ठीक है। सो, हम बात कर रहे थे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की। मैं जाऊंगा बैंक के पास, बोलूँगा मैं तीन महीने बाद टेन थाउजेंड पाउंड आने वाले हैं and I want a forward contract with you. Bank वाले बोले कि in the right now, right now आज की तारीख में सिचुएशन के हिसाब से तीन महीने का फॉरवर्ड का रेट चल रहा है एक सौ पाँच, ठीक है। इस केस में हो क्या रहा है, we are just entering into the contract with the bank कि तीन महीने बाद एक्चुअल सिनेरियो जो कुछ भी हो, एक्चुअल सिनेरियो जो कुछ भी हो, मैं तुम्हारे पास दस हज़ार पाउंड रखूंगा, मैं तुम्हें दस हज़ार पाउंड सेल करूंगा एंड बैंक वाले को वो दस हज़ार पाउंड परचेज करने पड़ेंगे हमारे पास से। I hope you are getting this point. क्यों दस हज़ार पाउंड मैं सेल करूंगा एंड वो परचेज करेंगा? Because मेरे को जब यूके से वो दस हज़ार पाउंड आएंगे मेरे पास, ठीक है, तो मैं अपने पास तो रखूंगा नहीं उसको स्टोर करके, दस हज़ार पाउंड का कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। दस हज़ार पाउंड में जाके बैंक को लेके सेल कर दूंगा, so bank will buy it. It's a simple contract, बहुत ही सिंपल टर्म है। पूरा का पूरा डेरिवेटिव, Derivatives का ये कोई पूरा बेटिंग जैसा नहीं फील आ रहा है, but it's okay. Forward contract इतना ही सिंपल है जहाँ पे कोई बेटिंग का फील नहीं आएगा। प्लीज़ गॉड, यहाँ पे ज़रा ध्यान दीजिए, ठीक है। सो हुआ क्या कि मैंने बैंक के पास से ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। अभी एक्चुअल सिनेरियो में ती-, आज से आ, तीन महीने बाद आ, हुआ यूँ कि एक्सचेंज रेट चल रहा है एक सौ सात, एक सौ आठ, ठीक है। तो मैं तो रो रहा था कि अरे यार खामा खा ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में पड़े, अभी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में आ ही गए हैं तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, बैंक वालों को दस हज़ार पाउंड देने पड़ेंगे और द बैंक वाला मेरे को एक सौ पाँच के रेट पे ही मेरे को पेमेंट करेगा, ठीक है। अगर मैं ना करता तो मार्केट के अंदर तो एक सौ आठ चल रहा है, बट कुछ नहीं हो सकता स्टूडेंट्स। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में आप एंटर कर चुके हो एंड it's a legal contract. अगर आपने अपनी कमिटमेंट को फुलफिल नहीं किया then in that case आपके ऊपर लीगल, आ, आ, इम्प्लीकेशंस हो सकता है। सो don't think कि मैं यहाँ पे किसी का पैसा मार के चला जाऊँगा, कॉन्ट्रैक्ट करके चला जाऊँगा, अगर मेरे फेवरेबल रही तो मैं एक्सरसाइज करूँगा, नहीं फेवरेबल रही तो निकल जाऊँगा, ऐसा नहीं हो सकता। ओके, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट इसलिए मैंने पहले ही बोला कि ओवर द काउंटर होता है। That means where you are sitting with the bank, negotiating all the aspects, explaining them your situation and then customized forward contract बनता है, ठीक है।
सो, ये था फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। यहाँ पे एक स्पेसिफिकली आपको क्या दिया गया होगा, फ्यूचर का एक रेट दिया होगा, 103 है आज फ्यूचर के अंदर, फॉरवर्ड है, फॉरवर्ड माने फ्यूचर, 105 का रेट लगेगा। यहाँ पे बेनिफिट आपको ये भी हो सकता है कि सपोज एक्चुअल सिनेरियो में रेट हो गया 100, तो आप तो फायदे में हो, ठीक है। एक्चुअल सिनेरियो 100 का रेट चल रहा है, बैंक वाला तो आपको 105 दे रहा है, तो 5 रुपये ज़्यादा दे रहा है बैंक वाला आपको। तो वो मैंने पहले से कब से मैं वही एक्सप्लेन करने की ट्राई कर रहा हूँ कि derivatives रिस्क एलिमिनेट करता है, जिसके कारण आपको नेगेटिव चीज़ें भी नहीं होती है एंड सामने पॉजिटिव चीज़ों का फ़ायदा भी नहीं मिलेगा। आप एक रेट फिक्स कर रहे हो, फिर एक्चुअल सिनेरियो जो कुछ भी हो आपको उतना ही मिलेगा। ओके, सो अभी ये कौन बंदे करते हैं जिसको रिस्क नहीं लेना है, ठीक है, जिसको रिस्क नहीं लेना वो इस चीज़, ये चीज़ करते हैं। ओके, सो ये था हमारा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। अब ये जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है ना, उसका रेट मैंने जो बोला ना कि 103 नहीं 105, काफ़ी बार एग्जामिनेशंस के अंदर होगा क्या कि ये 105 डायरेक्टली नहीं दिया होगा, आपको बोला गया होगा शायद मे बी कि 20 पॉइंट से बढ़ गया। अभी 20 पॉइंट से बढ़ गया तो that, that means let me, let me, let me explain कि क्या होगा। 20 पॉइंट से जब बढ़ जाता है तो बोला क्वेश्चन के अंदर कि right now the exchange rate, let's suppose exchange rate is 1.9035 and बोला है कि forward rate is positive 20 points, that means आज से 3 महीने बाद का फॉरवर्ड रेट जो होगा वो 1.9055 होगा। ओके, सो लास्ट के जो आपको दो डेसिमल्स दिए गए हैं उसको, उसको आपको बढ़ाना है। 20 पॉइंट्स का मतलब ये होता है कि ये लास्ट के दो डेसिमल्स। ओके, सो इस, इस सिचुएशन जैसे कि अगर हम कपलान देखें तो कपलान के अंदर भी सेम तरीके का सम है, इलस्ट्रेशन दिया हुआ है कपलान वालों ने भी टी वाई यू वन दिया हुआ है, ठीक है। अगर आपके सामने कपलान है तो you can open it up, जैसे कि यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे भी स्क्रीनशॉट में है, देखो ये रहा फॉरवर्ड में अंदर क्या दिया गया है। An Australian firm has just bought some of the machinery from the US supplier for okay two lakh fifty thousand U S dollars. So that means अपने को पेमेंट करना है ना यूएस डॉलर का, तो अपने को डर जनरली क्या रहेगा कि मुझे पेमेंट करना है, अगर एक्सचेंज रेट बढ़ गया तो मेरे को तो ज़्यादा पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। और 3 महीने का कॉन्ट्रैक्ट है, exchange rates right now spot माने आज की तारीख का, आज की तारीख का, ओके। तो I hope you got it. अभी आज की तारीख का आपको दो रेट दिया गया है, हमने लास्ट सेशन में ही पढ़ा था कि ये क्या है, बिड आस्क रेट है, एंड बिड आस्क में कैसे डिसीजन ले, कौन सा रेट हमको सूटेबल है, वो कैसे से डिसीजन लिया जाता है। ये जो रेट होता है बैंक के पर्सपेक्टिव से होता है, हमारा, आ, यहाँ पे हमारे पर्सपेक्टिव से कौन सा रेट लेना वो अपने मैंने सिखाया था आपको, ठीक है। बट आगे बढ़ते यहाँ पे क्या दिया है, बोला गया है कि जो हमारा थ्री मंथ फॉरवर्ड है ना, वो डायरेक्टली कोट नहीं दिया है, आपको पॉइंट्स दिए गए हैं कि कितने पॉइंट से आपको एडिशनल इंक्रीज होगा। और प्रीमियम बोला गया, दैट मीन्स पॉजिटिव साइन से बोला गया, दैट मीन्स ये हमारा फॉरवर्ड रेट बढ़ेगा। कितना बढ़ेगा? 0.21 एंड 0.18 सेंट्स। दैट मीन्स आपको सेंट्स माने ये लास्ट के दो डिजिट्स बढ़ाने हैं, यहाँ पे ये दो डिजिट्स बढ़ाने हैं। दैट मीन्स 0.7785 है, जस्ट 0.7785 प्लस मैं कर देता हूँ 0.0021, तो हमारा फॉरवर्ड रेट बन गया है यहाँ पे 0.7806, 0.7806। I hope you got it कि मैंने क्या किया। सेंट्स है ना, ये 0.21 डायरेक्टली मत ले लेना, लास्ट के दो डिजिट में आपको ऐड करना है, याद रखना प्लीज। ओके, जब मैं बात करता हूँ फॉरवर्ड में तब अक्सर स्टूडेंट्स का यहाँ पे प्रॉब्लम, अक्सर यहाँ पे ये इशू आ जाता है, इधर सेंट्स वर्ड यूज़ किया या तो फिर पॉइंट्स वर्ड यूज़ किया, दोनों में से कोई भी हो सकता है। ठीक है, प्रीमियम या तो डिस्काउंट वर्ड यूज़ किया है या तो काफ़ी बार प्लस माइनस वर्ड यूज़ कर देते हैं, प्लस और माइनस। प्लस माने स्पॉट से प्लस करना है, माइनस माइनस स्पॉट में से माइनस करना है। ओके, सो आगे बढ़ता है। So it was the forward contract was a very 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 basic thing जिसका एग्जामिनेशन में आने का कोई स्कोप नहीं है। आ सकता है बट बहुत कम मार्क में आएगा। जैसे कि एग्जामिनेशन में आपको Futures एंड फॉरवर्ड दोनों पूछ लिए, जिसमें Futures का मार्क है आठ मार्क एंड फॉरवर्ड का मार्क है दो मार्क। ओके, सो ये इतना सिले सा चीज़ है, इतना बेसिक सा चीज़ है जहाँ पे आप गलती नहीं कर सकते। आप गलती करोगे तो सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह पे करोगे, बिड आस्क रेट में गलती कर दी है तो खत्म हो गया, तो ही फॉरवर्ड में गलती हो सकता है, अदरवाइज इट्स नथिंग। आपने क्या कर दिया यहाँ पे, लेट्स सपोज बिड आस्क को एक बार चेक कर लेते हैं कि मुझे करना क्या है। मुझे यूएस डॉलर्स यहाँ पे, जस्ट अ सेकंड, यस, पहले तो एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दो कि मेरे को जो रेट दिया है वो ऑस्ट्रेलियन डॉलर का दिया है। मुझे क्या करना है पेमेंट में, यूएस डॉलर्स का पेमेंट करना है। ठीक है, तो मेरे को क्या चाहिए होगा, मेरे पास 250 मेरे को यूएस डॉलर चाहिए, बट कहाँ से लाऊंगा वो 250, करेक्ट है। उसके लिए मैं जो मुझे क्या करना पड़ेगा, ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स सेल करने पड़ेंगे, तो सामने मेरे को यूएस डॉलर्स बाय कर, तो मुझे यूएस डॉलर कोई बैंक वाला देगा। तो ऑस्ट्रेलियन डॉलर जब मुझे सेल करने हैं तो मेरे लिए सेलिंग, तो मैंने क्या बोला था कि हमको लॉस करना है कैसे भी करके। मैं लॉस कब करूंगा, जब मैं कम दाम में ऑस्ट्रेलियन डॉलर को सेल करूंगा तब, एंड कम दाम इज दिस वन. ओके, मैंने समझाया था, I hope you got it, कि अगर मेरे को यहाँ पे लॉस करना है तो अगर मैं ऑस्ट्रेलियन डॉलर हाई प्राइस में बाई करता हूँ एंड लो प्राइस पे सेल करता हूँ तो ही मेरे को लॉस होगा। So right now my relevant exchange rate is 7785, but 3 month forward is 0.21 add करके है, तो मैंने बोला उस तरीके से फॉरवर्ड रेट आएगा यहाँ पे 0.78 जीरो सिक्स, तो ये हमारा फॉरवर्ड रेट बन गया। इसके कारण हो गया, होगा, होगा क्या कि मैंने अभी से तीन महीने बाद का रेट फिक्स कर दिया कि तीन महीने बाद जब मेरे को टू लाख फिफ्टी थाउजेंड की ज़रूरत पड़ेगी तब we will going to use the exchange rate which is zero point seven eight zero six. ये फिक्स हो गया है, दैट्स फुल एंड फाइनल। अभी ये एक्सचेंज रेट से बढ़े या कम हुए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरा ट्रांजैक्शन इस रेट पे होगा। That means I have eliminated the risk कि इसकी अपसाइड इफेक्ट और डाउनसाइड इफेक्ट से मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता। आज की तारीख में मैंने एक कॉन्ट्रैक्ट कर दिया। Okay, so I hope you got it. आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक स्टूडेंट्स ठीक है। ओवर द काउंटर वर्ड मैंने जब स्टार्टिंग में यूज़ किया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, तो आप समझ गए होंगे थोड़ा बहुत कि सर ऐसा तो बहुत कम बार होता है, ठीक है। यस, दैट मीन्स सब लोग ओवर द काउंटर बैंक के पास में जाके कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। जो बड़े-बड़े लोग होते हैं जिसका बहुत huge amount of the transaction है, बहुत ज़्यादा अमाउंट है, they can do the forward contract. Because आप मैनेजर के साथ में ऐसा नहीं बोल सकते ना कि मेरे को 200 पाउंड का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना है। मैनेजर का टाइम कौन खोटी करे, ठीक है। ऐसा मैनेजर हमारे साथ बैठेगा भी नहीं, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करेगा भी नहीं। अगर आपके पास ट्वेंटी थाउजेंड पाउंड या थर्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड पाउंड का कोई है या टू मिलियन पाउंड का है कोई अमाउंट, तो बताओ ना, तो बैंक के साथ में बैठ के आपस में बातचीत करके कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। सो, तो इस केस में क्या करेंगे, अगर मान लो हमारे छोटी मोटी अमाउंट है तो क्या करेंगे, एक तो ये रीज़न है। Apart from that, apart from that bank के साथ सब मैंने ऐसा ट्रांजेक्शन किया, लेट्स सपोज आज की तारीख में किया है, सपोज जनवरी मंथ में आ, किया हुआ है, एंड मुझे फेब्रुआरी में लगा कि यार मेरे को अभी ये कॉन्ट्रैक्ट तोड़ना है, ठीक है। सिचुएशन हमारे फेवर में जा रही है एंड हमको फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। I want to get out of this forward contract. Forward contract में नहीं हो पाएगा, लाइक दैट मीन्स आपको अंदर बाहर आना जाना, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करना निकलना बहुत ही डिफिकल्ट है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं हो पाएगा, बहुत डिफिकल्ट होगा, इट्स डिफिकल्ट। सो जब कोई मार्केट, जब कोई चीज़, ये तो रियल एस्टेट जैसा होगा ना, आप एंटर कर सकते हो बट डिफिकल्ट है, एग्जिट भी डिफिकल्ट है, ठीक है। खास करके हम तो अपने को दर्द होता है एग्जिट के टाइम पे, हमको हमको हमारा पैसा चाहिए, हमको हमको वो नई चीज़ करनी है, डिफिकल्ट है। सो, जब कोई चीज़ में एग्जिट करना डिफिकल्ट होता है तो हम उसको क्या वो लिक्विड एसेट बोलते हैं या इलिक्विड एसेट बोलते हैं? ऑब्वियसली इलिक्विड एसेट बोलते हैं। तो ये अच्छी बात है, बुरी बात है? बुरी बात है। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है कि you can not get it out easily, आप एग्जिट नहीं मार सकते और वो इलिक्विड है। क्यों? बिकॉज हमने ओवर द काउंटर बैंक के साथ आमने सामने बैठ के ये सारा कॉन्ट्रैक्ट किया था, ठीक है। अब आप कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दोगे, बैंक क्या करेगी?
करेक्ट है। सो, इसीलिए इसीलिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में थोड़ा बहुत लिमिटेशंस आ जाता है। Got it. Apart from that आपको क्या लग रहा है कि क्या यहाँ पे डिफॉल्ट का रिस्क है? यस, डिफॉल्ट का रिस्क है। आपको आपको पता नहीं है कितने सारे लोग बैंक के साथ डिफॉल्ट करते हैं। आपने शायद एनपीए सुना होगा। तो क्या आपको लग रहा है कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में भी जो क्लाइंट है, जो कस्टमर है, जो सामने वाला, बैंक तो डिफॉल्ट नहीं करेगी, ठीक है, most of the time, but सामने वाली पार्टी नीरव मोदी जैसे लोग क्या इस तरीके से फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करके क्या फिर वो छू हो सकते हैं, क्या वो निकल सकते हैं, क्या वो डिफॉल्ट कर सकते हैं? श्योरली कर सकते हैं। There is a huge risk of the default from the customers side. सही है। सो, ये दोनों चीज़ों को अवॉइड करने के लिए इसी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का नाम चेंज करके एक नया कॉन्सेप्ट लाया गया जिसको बोला जाता है Futures कॉन्ट्रैक्ट। Futures कॉन्ट्रैक्ट और कुछ भी नहीं है, सेम चीज़ है, सिर्फ अभी बोला गया कि अब तक जो कस्टमर, एक कस्टमर बोल रहा था कि 103 के ऊपर मैं बैटिंग कर रहा हूं, that means I am betting on the upside, मैं बेट लगा रहा हूं 103 के ऊपर जाएगा, ठीक है। या तो ये तो ये तो कोई भी इस तरीके से derivatives कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहा था, या कोई भी derivatives का आ, इस तरीके से फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट या जो कुछ भी कर रहा था, ठीक है, वो अब तक क्या कर रहा था, बैंक के साथ में कर रहा था, करेक्ट है। एंड इसमें दो इश्यूज थे, एक तो लिक्विडिटी का इश्यूज था एंड अपार्ट फ्रॉम that एक और इश्यू था कि सामने आ, अपने डिफ़ॉल्ट का रिस्क था, ठीक है। दोनों चीज़ों को कैसे यहाँ पे एलिमिनेट किया है Futures ने, वो समझा रहा हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे एक कस्टमर है, वो बोला कि मेरे को ये कॉन्ट्रैक्ट में अभी नहीं आगे बढ़ना है, ठीक है। दिक्कत ये आ रही है कि लिक्विडिटी का इशू अब अराइज हो रहा है, तो इसीलिए यहाँ पे Futures कॉन्ट्रैक्ट बोल रहा है काम करते हैं, बैंक वालों को हटा देते हैं, ये जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है दो कस्टमर्स के साथ करवा देते हैं, and not just two customers, पूरे इंडिया के जितने भी लोग जो इंटरेस्टेड है derivatives में उन सबके बीच में कॉन्ट्रैक्ट्स करवा देते हैं with the help of NSE and BSE। एक बीच में बोर्ड ला दिया एनएसई एंड बीएसई, ये दोनों जन मैनेज करेंगे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की upside selling and forward contract की डाउन साइड सेलिंग, ठीक है। एंड ऑब्वियसली एक कर, हमने स्टार्टिंग में ही देखा कि एक पार्टी को फायदा होगा, एक को नुकसान होगा, ठीक है। बट Futures कॉन्ट्रैक्ट और कुछ भी नहीं है, जो पहले ओवर द काउंटर बैंक के साथ आप ट्रांजेक्शन्स कर रहे थे, अब आप दूसरे कस्टमर के साथ कर रहे थे। मीन्स एक बंदा अहमदाबाद में बैठा है, एक बंदा चेन्नई में बैठा है, ठीक है। इस बंदे ने ऐसा डिसाइड कर दिया कि मैं 105 पे फिक्स है, ठीक है, 105 पे मैं कॉन्ट्रैक्ट करता हूँ कि हमारा एक्सचेंज रेट तीन महीने के बाद 105 रहेगा, ठीक है, या 105 रहेगा। अभी होगा क्या कि सपोज मान लो 105 से ऊपर चला गया, करेक्ट है, 105 से ऊपर चला गया, सपोज इसने अपसाइड अपसाइड बैटिंग किया होता था तो इसको डिफरेंस मिल जाता, इसको फ़ायदा हो जाता। एंड इस बंदे को क्या हो जाता, इसने अपोजिट बैटिंग किया होगा। ऑब्वियसली देखो बैटिंग तभी हो पाता है ना कि एक बंदा ऊपर का बोल रहा है, एक बंदा नीचे का बोल रहा है, तब शर्त लगती है, ठीक है। आज अपने कजीन्स के साथ में या फैमिली मेम्बर्स के साथ में बैट शर्त लगाते होगे, या अपने फ्रेंड्स के साथ कि आज आईपीएल में ये टीम जीतेगी, दूसरा बोल रहा है आईपीएल में ये टीम हारेगी, ठीक है। अपोजिट ओपिनियन है तभी तो शर्त लगती है। तो यहाँ पे भी शर्त ही लग रही है, बट यहाँ पे शर्त लग रही है एक्सचेंज रेट में शर्त लग रही है, ठीक है। एंड एक बंदा बोल रहा है इससे ऊपर जाएगा, एक बंदा बोल रहा है इससे कम में जाएगा, शर्त लग गई है, ठीक है। तो एक बंदा जीतेगा, एक बंदा हारेगा। बट ऐसे कस्टमर्स यहाँ पे thousands, thousand, lakhs, lakhs of lakhs of customers है कि जहाँ पे अगर मान लो ये कस्टमर को बीच में से निकल भी जाना है ना, तो इतने लैक्स ऑफ कस्टमर्स में से कोई ना कोई कस्टमर तो आके खड़ा होगा कि वो भले निकल गया, मेरे को इस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करना है, ठीक है। आज सपोज मान लो मैं शेयर्स की बात कर रहा हूँ, you feel feel the concept कि शेयर मार्केट में अंदर क्या आपको लग रहा है कि शेयर्स को आज मान लो कोई शेयर्स है मेरे को बेचने हैं, तो इसका मतलब ऐसा थोड़ी है ना कि मैं शेयर्स को बेचूंगा तो शेयर्स वेले बैठे रहेंगे, मतलब शेयर्स का कोई ओनर नहीं होगा। नहीं, इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, अगर मैं शेयर्स को सेल कर रहा हूँ तो सामने कोई ना कोई तो बंदा ऐसा होगा। आज मान लो मेरे पास अभी रिसेंटली बात बताऊँ, कार ट्रेड कंपनी का शेयर्स है, ठीक है, बहुत ही ख़राब कंपनी निकली, मैंने प्रेडिक्ट नहीं किया था बट बहुत ही ख़राब कंपनी निकली। अब now I want to exit, assume कर लो कि वो Futures है, Futures या फॉरवर्ड है, now I want to exit, ठीक है, बट वो फिजिकल शेयर्स होते तो उसमें से एग्जिट करना, किसी को बेचना डिफिकल्ट हो जाता है। But now as this stock exchange is B S E N S E, एक ऑनलाइन पोर्टल जहाँ पे crore of people are transacting with each other, अब मुझे वो घटिया कंपनी के शेयर्स बेचने हैं, तो क्या आपको लग रहा है कि वो दिक्कत आएगी? नहीं, मेरे को लग रहा है कि वो कंपनी घटिया है, मेरे को लग रहा है कि अभी और डाउन जाएगा ये शेयर्स, अभी और कम प्राइस हो जाएगी, that's why I want to sell it. But कोई तो ऐसा महा महाबाहुबली महान इंसान होगा कि जो ऐसी घटिया कंपनी के बारे में डिफरेंट ओपिनियन रखे, वो बोल रहा है कि नहीं नहीं ये कंपनी का ऊपर जाएगा। तो अगर मैं ये Futures को सेल करना चाहता हूं तो कोई ना कोई बंदा आके मेरा ही फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को सामने हैंडओवर ले लेगा, वो वही फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की ओनरशिप ले लेगा, वो वही फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को बाय कर देगा। मैं भले ही निकलना चाहता हूं बट इतने बड़े इंडिया में कोई ना कोई तो घुसना चाहेगा, ठीक है। So that's why because of this online platform of NSE and BSE, because of the whole India is connected, liquidity issue निकल गया है, ठीक है। I hope you got it कि ये कैसे निकल गया है, because यहाँ पे अभी वॉल्यूम है ना, तो number of people that are transacting in the in the online futures contract बहुत ज़्यादा है कि कोई ना कोई तो मिल ही जाता है, ठीक है। So because of that reason first of all यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमारा रिस्क कैसे निकल गया है, यहाँ पे लिक्विडिटी इश्यूज जो था ना वो निकल गया है, क्योंकि वेन एवर आज एंटर किए आ, कल अपने को निकलना है, you can go out, it's as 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 easy as possible. हम बोल सकते हैं पाँच मिनट के अंदर भी निकलना है ना, यू कैन गो आउट, निकल सकते हो। वाई? बिकॉज इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन इसके अंदर जुड़ी हुई है। सो फॉरवर्ड में जो डिसएडवांटेज था वो यहाँ पे निकल गया है। दूसरा जो डिसएडवांटेज था, हम बोल रहे थे कि डिफ़ॉल्ट रिस्क। सपोज यहाँ पे एनएसई बीएसई के बीच में आने से क्या हुआ पता कि देखो एक चीज़ तो क्लियर है, एक बंदे का प्रॉफिट होने वाला है, दूसरे बंदे का लॉस होने वाला है, that is full and final. कौन सा बंदे का प्रॉफिट किसका लॉस वो पता नहीं है, but that is full and final. अभी हमको डर लग रहा था कि इस बंदे को लॉस हो गया और ये पेमेंट नहीं किए तो, तो इस बंदे का क्या होगा, ठीक है। डोंट वरी ना, ये दोनों ने जो ट्रांजेक्शन किया है ना उसमें इंटरमीडिएट कौन है, बीएसई एनएसई है, ठीक है। सो एनएसई बोली कि दोनों पार्टी को बोली, सबको बोली कि आप है ना डिफॉल्ट की चिंता मत करो, आप प्रॉफिट करोगे तो हम आपको पैसा देंगे, एंड इस बंदे के पास से कैसे रिकवर करना प्रॉफिट या अमाउंट वो हमारी जिम्मेदारी है, वो आप टेंशन छोड़ दो, ठीक है। जिस बंदे को प्रॉफिट होगा that profit will be deposited by NSE and BSE. Okay, so उसके कारण बीच में एक काइंड ऑफ ट्रस्ट वर्दी इंस्टीट्यूशंस आ गई है, इसके कारण एनएसई बीएसई के कारण यहाँ पे डिफ़ॉल्ट रिस्क नहीं है। हालांकि आपको लगेगा कि सर ऐसे कैसे बिना सोचे समझे एनएसई बीएसई ने इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली कि कोई भी डिफ़ॉल्ट करे हम बैठे हैं, ऐसे कैसे? स्टूडेंट्स यहाँ पे एफ एंड ओ मार्केट में मार्जिन्स का कॉन्सेप्ट होता है जो आपके सिलेबस में नहीं है। Because of that margin amount, because of that deposit amount, ठीक है। आज मान लो कोई आपने कोई रियल एस्टेट किसी को यूज़ करने के लिए दी, लिए दिया है, ठीक है, रेंट पे दिया है, वो बंदा रेंट बिना दिए अब भाग गया तो आप बोलोगे अरे कोई बात नहीं ना, एक महीने का तो डिपॉजिट पड़ा है हमारे पास, सही है। सो वहाँ पे कैसे आपने सिक्योरिटी रखी थी कि वो बंदा डिफ़ॉल्ट करे तो भी टेंशन नहीं है हमारे, we do have the security. Same way NSE BSE भी ये सभी कस्टमर्स के पास से ये मार्जिन्स, ये सिक्योरिटी डिपॉजिट रखवाती है, जिसके कारण वो अगर डिफ़ॉल्ट भी करे तो डिपॉजिट तो पड़ी ही है, डिपॉजिट में से वो रिकवरी कर लेंगे। ओके, सो इस तरीके से स्टूडेंट्स यहाँ पे Futures कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं। मैंने जो अभी Futures कॉन्ट्रैक्ट समझाया वो बहुत ही इन जनरल टर्म्स में समझाया है, मैंने ना ही यहाँ पे फॉरेक्स का कोई हिंट दिया है, ना ही समझाया है कि कैसे एग्जैक्टली फॉरेक्स का जो रिस्क है वो फ्यूचर से एलिमिनेट हो सकता है, वो कुछ नहीं समझाया है, ठीक है। बट मैं सिर्फ और सिर्फ मूव कर रहा था, I was trying to explain कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट एंड Futures कोई अलग नहीं है। Forward contract over the counter होता है एंड Futures कॉन्ट्रैक्ट कहाँ पे होता है, ऑनलाइन होता है, ठीक है, एट द मार्केट होता है, वो मार्केट होता है सुबह से लेकर शाम तक वहाँ पे ट्रेडिंग होता रहता है। अदरवाइज इन दोनों के बीच में कोई डिफरेंस बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Futures की तरफ आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
स्टूडेंट्स, Futures के बाद अपने को एक मनी मार्केट हेजिंग भी कॉन्सेप्ट है जो वंस अगेन इंपॉर्टेंट है, बट, uh, मैं फॉरवर्ड Futures हमेशा साथ, साथ में पढ़ाता हूँ, तो पहले Futures कंप्लीट करेंगे। जस्ट अ सेकेंड। स्टूडेंट्स, हम बात कर रहे थे Derivatives की। नाउ, uh, उसके अंदर फॉरवर्ड एंड Futures देखा। फॉरवर्ड था, ओवर द काउंटर था। अभी ओवर द काउंटर के अंदर जब आप बैंक के साथ डायरेक्टली सामने सामने बैठ के ऐसे कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो आपको लग रहा है कि वहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन मिलेगा। यस, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हमेशा कस्टम, हमेशा हमारी सिचुएशन के हिसाब से, हमारी अमाउंट के अकॉर्डिंगली हम जो पीरियड बोले उसके हिसाब से कस्टमाइज्ड हो जाता है, ठीक है। बट जब हम Futures पे आते हैं, Futures के अंदर हमने देखा कि बीच में क्या होता है, एनएसई बीएसई होती है, पूरा इंडिया उसके पीछे लगा हुआ आता है। तो क्या आपको लग रहा है कि आप जब बोलोगे आपकी सिचुएशन के हिसाब से, आपकी अमाउंट के हिसाब से, आपके ड्यूरेशन के हिसाब से आपको कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा? आप बोलोगे उस हिसाब से बेटिंग होगी? नहीं, नहीं। Futures के अंदर जो हम देखे थे कॉन्सेप्ट कि किस तरीके से पूरी इंडिया में से public with the help of BSE NSE portal कैसे Futures के अंदर बैटिंग लगाती है, एक बोलती है कि ऊपर जाएगा, एक बोलती है नीचे जाएगा, एंड एक बंदे का प्रॉफिट, एक बंदे का लॉस, इस तरीके से जो बैटिंग होती है वो आ, किस तरीके से हमने देखा था कि हो रही है। बट वहाँ पे एक हुक ऐसा है, एक चीज़ कैरेक्टरिस्टिक समझने ऐसी समझने जैसी है कि जहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन नहीं मिल सकता। दैट मीन्स कि अगर आप लग बोल रहे हो कि मुझे 200 पाउंड के लिए बैटिंग करनी है, नहीं हो सकती, तो नहीं हो सकती। वहाँ पे एनएसई ने बोल रखा है कि मिनिमम 1000 या तो 1000 के मल्टीपल्स में आपको बैटिंग करनी है, ठीक है। दैट मीन्स आप 1000 का जो एक यूनिट होता है, एक लॉट होता है, एक लॉट आप बाय कर रहे हो या एक लॉट आप सेल कर रहे हो, या एक लॉट के ऊपर अपसाइड बैटिंग कर रहे हो, एक लॉट के ऊपर डाउन साइड बैटिंग कर रहे हो, ठीक है। तो आपको जो कंसिक्वेंसेस हो गए वो एक लॉट के हिसाब से हो गए। आप बोलोगे कि सर मेरा ट्रांजैक्शन तो सिर्फ और सिर्फ 200 पाउंड का था, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। So whatever is the contract amount, whatever is the contract size, उस पूरे कॉन्ट्रैक्ट जो रेडीमेड कॉन्ट्रैक्ट है उसी में एंटर करना है। हाँ, आप मल्टीप्लाई कर सकते हो अपने कॉन्ट्रैक्ट को, ठीक है, कि सपोज मान लो कोई कंपनी है 2 मिलियन का ट्रांजैक्शन है, तो वो एक दस हज़ार का लॉट से उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप समझ रहे हो कि एग्जैक्टली आपकी जितनी वैल्यू है ट्रांजैक्शन की उतना तो आपको Derivatives में एंटर करना पड़ेगा, उतना तो बेट लगाना पड़ेगा, तो ही वो रिस्क मिटिगेशन पूरा का पूरा हो पाएगा। अदरवाइज होगा क्या कि बिजनेस में लॉस हो गया है, मान लो कि 2 मिलियन का ट्रांजैक्शन था, बिजनेस में लॉस हो गया 2 लाख का, एंड Derivatives में तो आपने एक ही लॉट खरीदा था 10,000 का, उसमें से सिर्फ 2,000 का प्रॉफिट हुआ, 2 लाख का लॉस, 2,000 का प्रॉफिट कैसे? वो इक्विवेलेंसी चाहिए, ठीक है। तो वी विल ट्राई दैट कि करना क्या है।
कि जो Futures मार्केट में जिस हिसाब से आपको आपको लॉट दिया गया होगा कि एक लॉट की या तो एक कॉन्ट्रैक्ट की अंदर क्वांटिटी कितनी है, सपोज 25,000 यूरोज है, चेक करो हमारा ट्रांजैक्शन कितना है, हमारा ट्रांजैक्शन एक लाख यूरो का है, दैट मीन्स आपको चार कॉन्ट्रैक्ट, चार लॉट खरीदने हैं, ठीक है। सपोज मान लो कि आप 25,000 यूरो इज द कॉन्ट्रैक्ट था साइज एंड आपका जो है अमाउंट वो एक लाख दस हज़ार यूरो का है, तो फिर क्या आएगा, पॉइंट में आंसर आएगा, फोर पॉइंट समथिंग आएगा, करेक्ट है। So in that situation I would suggest कि आप चार लॉट ही रखो, ऊपर का तो दस हज़ार यूरोज एक्सेस आपके पास बचा हुआ है, ठीक है, जिसका रिस्क मिटिगेशन आप ना करो तो चल जाएगा, क्योंकि दस हज़ार यूरो ही तो है, थोड़ा बहुत अपसाइड ऊपर नीचे हो जाएगा तो कोई बात नहीं, ठीक है, फिर बहुत ज़्यादा फिर derivatives में नहीं जाना चाहिए। सो, करना क्या है कि आपको सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि Futures के अंदर कस्टमाइजेशन नहीं मिलेगा, ठीक है। जितना आप Futures में Derivatives में एंटर करोगे, ठीक है, वो कॉन्ट्रैक्ट साइज, लॉट साइज देखनी होगी एंड उसके अकॉर्डिंगली आपको Derivatives, उतने लॉट्स, उतने कॉन्ट्रैक्ट्स आपको खरीदने या बेचने हैं, ठीक है। नाउ यहाँ पे ज़रा कॉन्सेप्ट पे आते हैं, आगे बढ़ते हैं। Derivatives के अंदर हम जब बात कर रहे थे एंड खास करके आ, इसकी जब बात कर रहे हैं हम लोग अभी Futures की, ठीक है, तो फॉरवर्ड था ना, वो बहुत ही सिंपल था। वहाँ पे मैंने बोला था कि आपको बैटिंग जैसे कोई फीलिंग नहीं आएगी, बट यस Futures में आएगी, श्योरली आएगी। Future is a purely betting, क्योंकि future F and O market आपको पता होगा, एफ एंड ओ मार्केट होता है, ठीक है, तो Futures एंड options मार्केट होता है and it's pure speculation, it's pure betting, it's pure gambling, ठीक है। यहाँ पे मैंने बोला स्टार्टिंग में कि Derivatives मेजरली जो हमको आजू बाजू में देखते हैं एफ एंड ओ मार्केट में दिखता है, एंड एफ एंड ओ में F stands for futures, okay, options different concept है, Futures के अंदर फोकस करते हैं। नाउ हम क्या करेंगे यहाँ पे, मैं थोड़ा आईएनआर के पर्सपेक्टिव से आपको बताता हूँ कि सपोज मान लो कि हम आज की तारीख में रेट चल रहा है, लेट्स से सपोज 65 का रेट चल रहा है, ठीक है, तो हमको डर क्या है, ठीक है, हमको डर ऐसा लग रहा है कि एक्सपोर्टर हूँ, मेरे को दस हज़ार डॉलर्स मिलने वाला है, कितना मिलने वाला है, दस हज़ार डॉलर्स। मेरे को डर है कि अगर ये एक्सचेंज रेट डाउन चला गया, 65 में से 60 हो गया, तो मुझे कम रुपए मिलेंगे, मेरे बैंक अकाउंट में कम आएगा बिकॉज एक्सचेंज रेट डाउन हो गया, मुझे मिलने वाले हैं दस हज़ार डॉलर आएंगे, मैं बैंक के पास इसमें जाऊंगा, बैंक बोलेगी ओ हो हो दीपन भाई एक्सचेंज रेट तो कम हो गया है, अभी तो आपको कम पैसा मिलेगा, ठीक है। सो ये मुझे डर लग रहा है। जब मेरे को डर लग रहा है उसी चीज़ की बैटिंग करनी चाहिए, मैंने सिखाया था आपको। तो Futures मार्केट में जाऊंगा, Derivatives Futures मार्केट में जाऊंगा एंड मैं बोलूंगा, मैं उसको ऐसा नहीं बोलूंगा कि मैं अपसाइड बैटिंग नहीं करूंगा, मैं डाउन साइड बैटिंग करूंगा। वाई डाउन साइड बैटिंग? क्योंकि मेरे को गिरने का डर है, गिरने का डर है, तो मैं बोलूंगा डाउन साइड बैटिंग।
अभी मान लो कि रेट है ना डाउन चला गया सिक्सटी फाइव, तीन, तीन महीने बाद लिटरली डाउन चला गया, तो होगा क्या, मेरे को बिजनेस के अंदर लॉस हो जाएगा, क्योंकि बिजनेस में मुझे सिक्सटी फाइव, आ, आ, के अकॉर्डिंगली पैसा मिलने वाला था, बट अभी बिजनेस में सिक्सटी के अकॉर्डिंगली ही पैसा मिलेगा, करेक्ट है। बट डोंट वरी ना, मैंने फ्यूचर में एंटर किया था, मैंने बोला था कि सिक्सटी फाइव से अगर कम गया, डाउन साइड बैटिंग किया था, सिक्सटी फाइव से कम गया तो मेरे को शर्त जीत जाऊंगा, मैं जीत गया, यस सिक्सटी हो गया। तो जब मैंने डाउन साइड बैटिंग किया तब जाके मैं डेरिवेटिव में जीत जाऊंगा एंड मेरे को डेरिवेटिव में बेनिफिट मिलेगा, डिफरेंस बेनिफिट मिलेगा। तो होगा क्या कि मेरे को धंधे में से सिर्फ और सिर्फ सा-, साठ रुपये रियलाइज हुए, बट डोंट वरी ना, डेरिवेटिव में से पाँच रुपये का प्रॉफिट भी तो हुआ, तो नेट नेट मेरे को सिक्सटी फाइव मिल गया, ठीक है। I hope you got it. So होता क्या है यहाँ पे, सबसे पहले तो आपको डिसीजन लेना सबसे पहले करेक्टली आना चाहिए कि whether you want to make an upside, uh, uh, bet और डाउन साइड बेट, कौन सी बेट आपको लगानी है, that you have to make sure that you have to conceptually understand. And examinations के अंदर भी आपको ये चीज़ बहुत ही क्लियर होनी चाहिए कि आपको करना है क्या, what you exactly want to do, correct है। अपार्ट फ्रॉम दैट ये छोटी छोटी चीज़ें हैं स्टूडेंट्स, देखो मैं इसलिए बोल रहा था कि ये चीज़ है ना रिवीजन में बहुत काम आएगी when exactly, uh, you want to revise some basic aspect, क्योंकि ये जो चीज़ सम लॉजिक्स में बता रहा हूँ वो भूल जाओगे आप, ठीक है, इसलिए ये ज़रूरी है। अभी हम बात कर रहे थे कि ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, तो इसके लिए है ना काफ़ी सारे वर्ड्स यूज़ किए गए होते हैं। आज मान लो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, ये ज़रा ध्यान में रखना, Futures में दो चीज़ें होती है। अगर मान लो आपने अपसाइड बैटिंग किया है, दैट मीन्स क्या हम बोल सकते हैं कि आप बहुत ज़्यादा बुलिश हो। बुलिश का मतलब क्या होता है, यू आर थिंकिंग कि ये भाव ऊपर जाएगा, करेक्ट है। अपसाइड का मतलब क्या होता है, आज सपोज मान लो ऐसे ऐसे बैंक के ऊपर मैं अपसाइड, आ, हूँ, मैं अपसाइड बैटिंग लगा रहा हूँ कि ये भाव ऊपर जाएगा, तो that means I am bullish psychologically. And उससे टोटली ऑपोजिट क्या होता है, डाउन साइड। मैं ऐसा मान रहा हूँ कि नहीं इसका भाव तो डाउन ही जाएगा, that means I am think I am bearish. Exactly देखने जाए तो I am bearish. Apart from that काफ़ी बार ऐसा भी बोला जाता है कि जब कोई अपसाइड बैटिंग करता है तब उसको बोला जाता है कि he is having the long position, he is having the long position, okay. And the downside betting करने वालों को बोला जाता है शॉर्ट पोजीशन मार रहा है, ऐसा बोला जाता है, ठीक है। सो जब जब आपके दिमाग में या तो जब जब कहीं पे आप सुनो प्रैक्टिकल लाइफ में कहीं पे भी सुनो कि इस बंदे ने लॉन्ग पोजीशन होल्ड करके बैठा, लॉन्ग पोजीशन होल्ड करके बैठा हुआ है, तो समझ जाने का कि he is more bullish, he is having upside effect, upside betting, that means he is thinking the price ऊपर ही जाएगा, ठीक है। आपने शायद द स्कैम मूवी, स्कैम जो सीरीज थी अपने प्रतीक गांधी की, उसके अंदर देखा होगा कि जो प्रतीक गांधी की जो अपोजिट में जो लोग थे, they were having the bearish psychology and bearish way में वो लोग काम कर रहे थे। एंड वहाँ पे वो लोग डायलॉग मारता है कि इतना ज़्यादा शॉर्ट करके बैठे हैं, शॉर्ट पोजीशन लेके बैठे हैं कि बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा अगर भाव ऊपर गया तो, ठीक है। So I hope you got it कि लॉन्ग एंड शॉर्ट, हालांकि नॉर्मल वर्ड है, काफ़ी लोग आप सुने होंगे बट इसका मतलब नहीं पता होगा आपको। Just a second, yes, we were talking about कि हाँ काफ़ी बार इसको ऐसा भी बोला जाता है, uh, काफ़ी बार इसको एग्जैक्टली टेक्स्ट बुक में देखने जाए तो इसको बोला गया है एग्जैक्टली कि Futures बाय और Futures सेल, Futures सेल और Futures बाय। फ्यूचर बाय का मतलब क्या होता है? You are bearish, you want कि भाव ऊपर जाए। एंड फ्यूचर सेल का मतलब होता है कि भाव नीचे जाए। क्यों Futures बाय एंड सेल के बोला जाता है, मैं समझाता हूं। सपोज मान लो कि आपने Futures बाय का कॉन्ट्रैक्ट किया है, क्या किया है? Futures बाय का कॉन्ट्रैक्ट किया है at the price of one zero, let's suppose five, okay, इतने प्राइस पे आपने Futures बाय किया है। अभी आज से तीन महीने बाद you are thinking कि ये जो है ना प्राइस वो 105 के एक स्पॉट, आज से तीन महीने बाद मैंने तो 105 पे बाय किया है, तीन महीने बाद मुझे लग रहा है कि ये प्राइस ऊपर ही जाएगा। I am what, I am bullish, I am bet on the upside, okay. तो जब तीन महीने बाद एक सौ एक सौ दस रेट हो जाए ना, तब उस टाइम पे मैं यही चीज़ को सेल कर दूंगा 110 पे जो मैंने बाय किया था 105 पे, तभी ना तभी तो मेरे को प्रॉफिट आएगा। तभी इसीलिए अपसाइड को बोला जाता है, अपसाइड बेटिंग को बोला जाता है, I am buying right now, I am buying right now, okay. And सामने ऑपोजिट अगर देखने जाए फ्यूचर सेल इसको क्यों बोला जाता है, क्योंकि आई एम थिंकिंग कि 105 में अगर मैं सेल कर दूंगा एंड तीन महीने बाद ये रेट 95 होने वाला है, उस टाइम पे मैं यही चीज़ को बाय कर दूंगा, ठीक है, तब जाके आपको प्रॉफिट होगा ना। सेलिंग 105 पे है, ठीक है, and you are down side thinking, आप बेरिश हो एंड 95 रेट हो गया, तभी जाके आपको प्रॉफिट होगा ना। तो इसीलिए बोला जाता है डाउन साइड। आपको ये लॉजिक मतलब याद रखने की जरूरत नहीं है, बट इतना रट्टा मार लो कि डाउन साइड बेटिंग को क्या बोला जाता है, Futures sell, and upside betting को बोला जाता है Futures buy, okay. So I hope you got it. So kind of मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट सारी बेसिक सी चीज़ें समझा दी है। अभी जो मुझे Futures के अंदर आगे समझाना है वो चीज़ें सारी कवर अप हो सकती है तभी जब हम कोई एग्जाम्पल लें।